हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं Daily Current Affairs वीडियो। और यहाँ चौदह अलग अलग क्वेश्चन पे बात करेंगे, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने जो फैसला पारित किया कि इसराइल और Hamas के बीच में सीज फायर हो जाए, जंग रुक जाए। लेकिन इसराइल ने खारिज कर दिया है, कहा है कि यूनाइटेड नेशंस कुछ भी फैसला करते रहे, हम तो घुसेंगे गज़ा में और वहाँ पर जो आतंकी है Hamas के उसको ख़त्म करेंगे। इस दौरान जो वहाँ मानवीय स्थिति आई है उसको लेकर कहा है कि हम अपनी कार्रवाई करते रहेंगे। तो आगे बहुत बड़ा सवाल उठता है कि क्या युद्ध रुक पाएगा और भारत की स्थिति क्या रही है, भारत ने वोटिंग क्यों नहीं किया, क्या कहा भारत ने इस मामले में, और कौन सा देश किस पोजीशन पे है, क्योंकि अभी मिडिल ईस्ट जो है ना वो एकदम बारूद के ढेर पर है। अभी हाल की बात कहूँ मैं, अमेरिका ने सीरिया में मिसाइल दागे हैं और सीरिया में जो ईरान का बेस है कई सारे, वहाँ पर मिसाइल दागे हैं। उससे पहले ईरान ने अमेरिका के बेस पर उसके आसपास मिसाइल दागे थे। तो कई तरीके से स्थितियाँ जो है ना वो चुनौतीपूर्ण होती जा रही हैं मध्य पूर्व में। इसके बारे में डिटेल बात करेंगे। एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है और पूरी दुनिया का अखबार में, भारत में भी ये सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक चल रहा है। इसके अलावा भी कई और क्वेश्चन हैं, उन सब पर एक एक करके हम लोग चर्चा करेंगे। ओके, तो शुरू करते हैं दोस्तों। उससे पहले इन्फॉर्म कर दूं आपको कि पाँच नवंबर यानी संडे को हम लोग वीडियो लेकर आ रहे हैं मैराथन। जनवरी से लेकर पाँच नवंबर तक के तमाम कंटेंट होंगे, क्वेश्चन आंसर होगा और फटाफट हम लोग कुछ घंटे वीडियो लाइव करेंगे और आप देखिएगा ज़रूर, आपके तमाम एग्जामिनेशन में काम आएगा। ओके, तो शुरू करते हैं आज का Current Affairs और महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेते हैं। पहला, संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी United Nations General Assembly, short में कहेंगे UNGA, तो उसने Israel Hamas जंग को रोकने का प्रस्ताव पारित किया यानी सीजफायर का। तो इसके वोटिंग के दौरान भारत का क्या रुख रहा, तो मैंने पहले ही आपको बता दिया है, वोटिंग में भारत ने हिस्सा नहीं लिया। अब क्यों नहीं लिया, क्या कहा, वो आगे बताएंगे, लेकिन महत्वपूर्ण बात की अब देखते हैं कि क्या प्रस्ताव आया था यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में। तो प्रस्ताव ये आया था, गजा में Israeli बलों और Hamas आतंकवादियों के बीच तत्काल, टिकाऊ और निरंतर मानवीय संघर्ष विराम। तो ये था मुद्दा। इसको अगर आसान भाषा में कहेंगे तो संघर्ष विराम सीधे कहिए या सीज फायर कह सकते हैं, ठीक है। तो ये कब वोटिंग हुई है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में, तो 28 अक्टूबर को वोटिंग हुई और प्रस्ताव ये पारित हो गया। मतलब यूनाइटेड नेशंस ने कह दिया कि भाई सीज फायर कर दो। किससे कहा? इसराइल और Hamas दोनों से कह दिया। तो जो वोटिंग हुई ना उसमें 120 देशों ने फेवर में वोट दिया, मतलब कि वो चाहते थे कि संघर्ष विराम हो जाए। कौन कौन से देश हैं? रूस, चीन, जॉर्डन, फ्रांस और भी कई देश हैं। टोटल 120 देश हैं। रूस वो देश जिसने हमला किया हुआ है यूक्रेन पर, वो कह रहा है कि यहाँ पर सीज फायर होना चाहिए, यहाँ हमला नहीं होना चाहिए, ठीक है।
मतलब यह बात आप समझिए। अगेंस्ट में यानी इसके विरोध में वोट दिया, यानी उसका मानना था कि लड़ाई चलती रहनी चाहिए चौदह देशों ने, उनमें कौन कौन है? इसराइल और अमेरिका भी शामिल है, मेजर जो कंट्री वो। 45 कंट्री वो एब्सेंट रहे, अनुपस्थित रहे। अगर कहीं किसी को पीट रहा है और आप चुप हैं तो इसका मतलब होता है कि मौन समर्थन आप दे रहे हैं, ठीक है, मैं ये कह रहा हूँ। तो ये जो एब्सेंट रहे ना, उनमें भारत, यूनाइटेड किंगडम, यूक्रेन और इटली भी शामिल है। यूक्रेन वो देश जो अभी झेल रहा है युद्ध, वो इससे अनुपस्थित रहा, मतलब वो चुप रहा जो भी वहाँ हालात हो रहे हैं उसमें। आप समझ रहे होंगे बात। चलिए अब बात करते हैं कि भारत ने क्या कहा वोट ना देते हुए। भारत की जो उप अस्थायी प्रतिनिधि हैं वहाँ पर, डिप्टी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव, उनका नाम है योजना पटेल। उन्होंने कहा कि सात अक्टूबर का जो आतंकवादी हमला था वो चौंकाने वाला था और बंधकों की तुरंत रिहाई होनी चाहिए। गजा में हताहतों की संख्या लगातार चिंता का विषय है और इस संकट से निपटने की ज़रूरत है। चल रहे प्रयासों का स्वागत किया इंडिया ने और ये भी कहा कि दो राज्यों की जो बात थी, यानी दो देशों की जो बात थी, उसको हम फिर से दोहराते हैं, यानी फ़लस्तीन और इसराइल दोनों होने चाहिए वहाँ पर, ठीक है, और इस दिशा में काम करते रहना चाहिए। ओके, यहाँ पर भारत ने किसी देश का नाम नहीं लिया, न ही Hamas का नाम लिया, लेकिन पूरी बात अपनी कह दी है। अब बड़ा सवाल है कि इस प्रस्ताव से क्या Israel Hamas का जंग रुक जाएगा? देखिए, प्रस्ताव पारित होने के बाद ये न्यूज़ देख रहे हैं आप, क्या है? We reject UNGA calls for ceasefire, say Israel's foreign minister. Israel ने साफ कह दिया है कि हम तो बमबारी करते रहेंगे, हम वहाँ पर पूरी जो Hamas है उसके खिलाफ अभियान चलाते रहेंगे। यूनाइटेड नेशंस में इसराइल के राजदूत हैं, उनका नाम है गिलाद एर्दोन। उनका कहना है कि हम Hamas को इस तरह अत्याचार करने की इजाज़त देकर चुप नहीं बैठेंगे। इसराइल को अपनी रक्षा करने का अधिकार है और इस अधिकार का एहसास यह सुनिश्चित कराना है कि इस तरह के अत्याचार कभी दोहराए नहीं जा सकते हैं और ये कार्रवाई तभी रुकेगी जब Hamas पूरी तरह से उसका खात्मा हो जाएगा। महत्वपूर्ण बात यह है, अभी ले चलते हैं आपको इसराइल, यहाँ पर इसराइल है और ये रहा गज़ा और ये वेस्ट बैंक है और यहीं पर लगातार इसराइल बमबारी कर रहा है और वहीं पर यहाँ Hamas सुरंग के अंदर है। इसराइल लगातार हमला कर रहा है, बमबारी मिसाइल गिरा रहा है गजा पर और अभी हाल ही में मतलब बमबारी करके इंटरनेट जो भी कम्युनिकेशन सिस्टम है उसका ख़त्म कर दिया गया है। और ये स्थिति के यहाँ जो तेईस लाख लोग लगभग रहते हैं वो दुनिया से उनका कांटेक्ट लगभग ख़त्म हो गया है, सूचना का ब्लैकआउट हो गया है। ओके, और इसराइल की जो सेना है ना उसके टैंक अंदर घुस रहे हैं और कार्रवाई करके सीमित और फिर वापस आ रहे हैं। अभी अभी ये स्थिति चल रही है।
फ़िलिस्तीन स्वास्थ्य मंत्रालय, उसका कहना है कि जो 7 अक्टूबर के बाद जो स्थिति हुई है गजा पर, तो गजा में 7,326 लोग मारे जा चुके हैं, उनमें से 3,000 से ज़्यादा बच्चे हैं वहाँ पर, ठीक है। और ये न्यूज़ भी देख रहे हैं आप, ये अल जजीरा का है। लगातार ये कार्रवाई उसकी तरफ से हो रही है और ये स्थिति है वहाँ पर गजा में। और इसी को लेकर यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में वोटिंग हुई थी कि सीज़ फायर किया जाए। यहाँ एक और इम्पॉर्टेंट बात, मुद्दा मैं आपको बता दूँ कि ये तो इसराइल है और पास में यहाँ पर है सीरिया। ये और मैं जूम आउट करता हूँ इसको और ये देखिए, ठीक है, ये वाला हिस्सा है सीरिया और ईरान यहाँ पर है, ये वाला ईरान है, ये इस तरह से आप देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर है सीरिया, इधर लेबनान है जो हिजबुल्लाह वो भी लगातार अटैक कर रहा है। अब हुआ क्या है कि अमेरिका ने यहाँ पर जो ईरान के जो कुछ सैन्य ठिकाने हैं वहाँ बमबारी की है। ओके, देखिए सीरिया जो है वो भी एक युद्ध का अखाड़ा बना हुआ है पिछले कुछ सालों से, और वहाँ पर जो राष्ट्रपति हैं असद, तो उनको समर्थन है रूस का। और रूस की सेना भी यहाँ पर है, अमेरिका की सेना भी यहाँ पर है, ईरान की सेना भी यहाँ पर है, ठीक है। उसके कुछ हिस्से में जो उसके राष्ट्रपति हैं असद, उनकी ही सरकार है, और बहुत सारे हिस्सों में विद्रोहियों की सरकार है, जिसको सपोर्ट कौन कर रहा है, अमेरिका कर रहा है, ठीक है। रूस और ईरान वो वहाँ के राष्ट्रपति के सपोर्ट कर रहे हैं। अब हुआ ये कि अमेरिका ने यहाँ जो उसके बेड़े हैं, अलग अलग बहुत सारे बेड़े तैनात कर दिए हैं, जो एयरक्राफ्ट कैरियर है अमेरिका का, उसने यहाँ से मिसाइल दागा है और यहाँ जो ईरान के तमाम जो सेंटर हैं वहाँ उन सब पर मिसाइल दागे हैं और कहा है कि हमारा इस इसराइल के मामले से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हमने यहाँ पर कार्रवाई की है। पेंटागन का ये कहना है, जो अमेरिका का सैन्य ठिका सैन्य मुख्यालय उसका ये कहना है कि हम ईरान को चेतावनी दे रहे हैं कि वो ज़्यादा इसमें भाग ना ले, इसमें एक्टिविटी ना करें। दरअसल हुआ ये था कि ईरान ने ना यहाँ पर सीरिया में ही जो अमेरिकी सैन्य ठिकाने हैं वहाँ उसके आसपास मिसाइल दागे थे, उस पर नहीं दागे थे, उसके आसपास, मतलब एक तरह से ये संदेश देना चाह रहा था और फिर से ये संदेश इसने दिया है। अब पूरी जो स्थिति हुई है, तो महत्वपूर्ण बात आपको एक और बता देना चाहता हूँ कि Hamas ने एक प्रस्ताव तैयार किया था। रूस में Hamas, हिजबुल्लाह और कई कुछ और आतंकी संगठन, इसके अलावा ईरान, ये सब वहाँ रूस में उनकी मीटिंग हुई थी और इस दौरान Hamas ने रूस से कहा कि जो हमने बंधक बनाए हुए हैं 200 से ज़्यादा लोग जो हैं वो हम रूस को सौंप देते थे फिर, और रूस जो है ना वो फिर डील करवाए और फिर रूस इसराइल को सौंप दे वो तमाम बंधक। लेकिन रूस ने कहा कि नहीं, हम इसमें, हम ये नहीं काम करेंगे, यानी हम बंधकों को अपने पास नहीं रखेंगे, जो करना हो अपना करो इस पूरे मुद्दे पर। ठीक है, तो ये पूरी स्थिति है। यूनाइटेड नेशंस का जो फैसला है उसको भी धत्ता बता रहा है इसराइल और लगातार वो कार्रवाई करता रहेगा, ऐसा उसका कहना है। ओके, तो अब बात कर लेते हैं हम लोग यूनाइटेड नेशंस जो जनरल असेंबली है उसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, यूएसए में। प्रेसिडेंट कौन है? डेनिस फ्रांसिस हैं वो। क्या नाम है? डेनिस फ्रांसिस। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले इन्फॉर्म कर दूं कि टोटल PDF जो भी मैंने बोला वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। और हाँ, अगर आप तमाम एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो एक मेंबरशिप प्लान आपके लायक है। यहाँ Current affairs की तैयारी शानदार हो पाएगी और एक साल का ये पूरा प्लान है और बहुत ही मामूली सी रकम है। आप देखिए ज़रूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इस मेंबरशिप प्लान के ज़रिए मिलेगा आपको अगले एक साल तक यानी 365 दिनों तक Current affairs का PDF और मॉक टेस्ट। PDF आपको वीकली, मंथली, क्वार्टरली, ईयरली मिलता है और वो भी कई तरीके के one liner, MCQ, MCQ with notes, detail के साथ, और वहाँ वीडियो लिंक भी होता है ताकि आप क्लिक करिए और चीज़ों को विजुअली आप समझ सकते हैं। वीडियो चालू हो जाता है, जैसे अभी इससे पहले वाला जो टॉपिक था वो विजुअली समझना बड़ा ही आसान था, तो वो आप देख सकते हैं। इसके अलावा Daily Current Affairs का मॉक टेस्ट होता है, वीकली मॉक टेस्ट और मंथली मॉक टेस्ट है। तो आप पिछले भी तमाम वक्त के आप देख सकते हैं, टेस्ट सीरीज में हिस्सा ले सकते हैं, PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और इसी मेंबरशिप के ज़रिए इतने तरह के एग्जामिनेशन के टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल हैं। देखिएगा ज़रूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और एक हेल्पलाइन नंबर भी है, हालांकि केवल चैट पर बात हो पाएगी आपकी। ओके, आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। टाटा ग्रुप ने आईफोन की मैन्युफैक्चरिंग के लिए ताइवान की किस कंपनी की भारतीय इकाई और उसकी फैक्ट्री का अधिग्रहण कर लिया है? आंसर का विस्ट्रॉन। क्या नाम है? विस्ट्रॉन। न्यूज़ आप देख रहे हैं। तो टाटा ग्रुप जो है ना वो भारत में आईफोन बनाएगा। एप्पल की जो सप्लायर कंपनी है विस्ट्रॉन, उसने अपने भारत में अपना काम धंधा सब बंद कर दिया है, मतलब बंद करने का फैसला कर लिया और अपनी कंपनी, अपनी फैक्ट्री ये सब टाटा ग्रुप को बेच रहा है। और ये डील फाइनल हुई है 27 अक्टूबर को। और ये डील कितने की है? ये डील जो है ना वो है 125 मिलियन डॉलर की, तकरीबन 1000 करोड़ रुपए की ये डील है। और इस डील के बाद ये सूचना देश के जो सूचना और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री हैं राजीव चंद्रशेखर, उन्होंने ये मीडिया को दी और कहा कि अगले ढाई साल के अंदर में टाटा ग्रुप जो है ना वो आईफोन की मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर देगा। इस दौरान ये डील फाइनलाइज होगी, तो डील हो गई है, लेकिन पूरी कागजी काम और धरातल पर ये पूरा काम होगा। ओके, तो और ये जो विस्ट्रॉन का प्लांट है ना उसमें दस हज़ार से ज़्यादा लोग काम करते हैं। अब सवाल होगा कि टाटा ग्रुप की किस कंपनी ने और कितने में अधिग्रहण किया ये, तो टाटा ग्रुप की जो कंपनी है उसका नाम है टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड यानी टी ई पी एल। तो उसने ये अधिग्रहण किया है और उसने जो है ना विस्ट्रॉन की जो भारतीय इकाई है उसका नाम है Wistron Infocomm manufacturing India private limited, उसको खरीद लिया है। ये ताइवान की कंपनी है विस्ट्रॉन और उसने 2008 में इंडियन मार्केट में एंट्री की थी और तब से डिवाइस के लिए जो भी फैसिलिटी है मैन्युफैक्चरिंग की वो काम इंडिया, इंडिया में वो कंपनी कर रही थी। ओके, तो महत्वपूर्ण बात है। और मतलब मैं और बताऊं आपको, यहाँ मैन्युफैक्चरिंग की बात हो रही है, ठीक है, यहाँ मैन्युफैक्चर किया जाएगा, मतलब क्या होता है ना कि जो आईफोन बनाया जाता है चाहे कहीं भी, तो उसमें ये अलग-अलग उसके पार्ट्स अलग-अलग देशों से आते हैं। कुछ चाइना से आता है, कुछ यूरोप से आता है, कुछ साउथ कोरिया से आता है, कुछ अमेरिका से आता है, कुछ जापान, कुछ ताइवान, तो इस तरीके से अलग-अलग देशों से आता है और यहाँ पर आकर वो असेंबल हो जाएगा, मैन्युफैक्चर हो जाएगा और उसको फिर दुनिया भर में ये बेचा जाएगा। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। और हाँ, टाटा ग्रुप के चेयरपर्सन कौन है? एन चंद्रशेखरन। अगला क्वेश्चन, इंडिया मोबाइल कांग्रेस यानी आईएमसी 2023 के सातवें संस्करण, उसका आयोजन अक्टूबर 2023 में दिल्ली में हुआ, तो उसका उद्घाटन किसने किया? आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ठीक है, तो ये इंडिया मोबाइल कांग्रेस उसका ये सातवां संस्करण था और जो कि 2023 में आयोजित किया गया। इसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहा कि सिक्स जी में अग्रणी भूमिका निभानी है भारत को और हमारे पास 4 लाख फाइव जी बेस स्टेशन है जो कि 97% शहरों और 80% आबादी को कवर करता है। उन्होंने ये भी कहा कि भारत औसत मोबाइल स्पीड में 3 गुना बढ़ गया है, या कहें भारत में औसत मोबाइल स्पीड 3 गुना बढ़ गया है। अब ब्रॉडबैंड स्पीड इंडेक्स में भारत का स्थान 43rd है। 2 लाख ग्राम पंचायतें अब ब्रॉडबैंड से जुड़ी हुई हैं। 75 लाख स्टूडेंट जो हैं वो अटल टिंकरिंग लैब्स के साथ नए युग के प्रौद्योगिकी का वो लोग लाभ उठा रहे हैं। तो महत्वपूर्ण बात है। इसी से रिलेटेड अगला क्वेश्चन लेते हैं जो प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान किया, बताया, उन सबसे रिलेटेड है। तो क्वेश्चन होगा, दुनिया में मोबाइल फ़ोन निर्माता के तौर पर भारत का स्थान क्या है? आंसर होगा दूसरा, सेकेंड पोजीशन है। नंबर वन तो चाइना है, उसके बाद भारत का स्थान आ गया है। तो इंडिया मोबाइल कांग्रेस जो यानी I M C 2023 के दौरान उद्घाटन जब हो रहा था, उसी के दौरान उन्होंने ये बातें कही हैं। क्या क्या और कहा तो देखिए, अब भारत जो है ना वो मोबाइल फ़ोन का निर्यातक है और दो लाख करोड़ रुपए का निर्यात के साथ भारत दूसरा बड़ा मोबाइल निर्माता है। ओके, मोबाइल फ़ोन अब सत्तर देशों में आयात किया जा रहा है भारत से। गूगल ने भारत में पिक्सल एट बनाने की भी घोषणा की हुई है। सैमसंग का जो फोल्ड फाइव है, एप्पल का आईफोन है, वो सब तो पहले से यहाँ पर बनाए जा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस देश के पूर्व प्रीमियर ली केकियांग का निधन हो गया 27 अक्टूबर 2023 को? इसका आंसर होगा चीन। ठीक है, नाम क्या है? ली केकियांग। 68 ईयर के थे, न्यूज़ देख रहे हैं आप, और ये रहे ली केकियांग, 68 ईयर के थे, हार्ट अटैक आया 27 अक्टूबर को, निधन हो गया। और आपको बताऊं कि एक दशक तक चीन के प्रीमियर के रूप में इन्होंने काम किया था, एक दशक तक। ठीक है, यहाँ है चाइना, ये वाला हिस्सा। नवंबर 2022 में इस पद से हट गए थे, प्रीमियर पद से, और कम्युनिस्ट पार्टी से एक तरह से रिटायरमेंट ही ले लिया था उन्होंने। चीन में माना जाता है कि जो राजनीतिक केंद्रीकरण का युग है उसमें अंतिम सुधारवादी नेताओं में से एक के रूप में इनको देखा जाता है। तो ये तो पूर्व प्रीमियर थे। अच्छा, सवाल हो कि अभी कौन प्रीमियर है, तो उनका नाम है ली कियांग। क्या नाम है? ली कियांग। और जिनकी डेथ हुई है उनका नाम क्या है? उनका नाम है ली केकियांग। ओके, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन अब पैरा एशियन गेम्स से रिलेटेड है क्वेश्चन। क्वेश्चन होगा, चौथे एशियन पैरा गेम्स में कि, किसने men's shooting R six mix fifty metre rifle prone S H one स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? आंसर होगा सिद्धार्थ बाबू। उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। केरल के तिरुवनंतपुरम के रहने वाले हैं और इंटरनेशनल राइफल शूटर हैं। अगला क्वेश्चन, चौथे एशियन पैरा गेम्स में किस एथलीट ने पुरुषों के शॉट पुट एफ फोर्टी सिक्स स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? आंसर होगा सचिन सर्जेराव खिलारी, ये है नाम उनका।
ठीक है, ये फोटोग्राफ आप देख रहे हैं। तो 16.03 मीटर का ये रिकॉर्ड थ्रो उन्होंने फेंका और गोल्ड मेडल जीत लिया है। ओके, शॉर्ट पुट में ये होता है कि भारी गेंद का गोला होता है, वो दूर तक फेंकना होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चौथे एशियन पैरा गेम्स में किसने मिक्स टीम कंपाउंड ओपन तीरंदाजी स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? आंसर होगा शीतल देवी और राकेश कुमार। ठीक है, तो ये मिक्स्ड स्पर्धा थी, यानी पुरुष और महिला दोनों एक साथ खेल रहे थे, तो इन दोनों ने जीता है। शीतल देवी और राकेश कुमार जो हैं जम्मू कश्मीर के रहने वाले हैं। और ये देखिए शीतल देवी को, इनके दोनों हाथ नहीं हैं, तो पैर और अपने जो ठोड़ी कहिए उससे ये चला रही हैं, तीर चला रही हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। चौथे एशियन पैरा गेम्स में किसने महिलाओं की व्यक्तिगत कंपाउंड तीरंदाजी स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? आंसर होगा यहाँ भी शीतल देवी। ठीक है, तो और बताऊं कि एक ही संस्करण में दो गोल्ड मेडल जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला बन गई हैं। किसमें? पैरा मतलब एशियन पैरा गेम्स में, चौथा जो चल रहा है उसमें। तो इस तरीके से वो खेलती हैं, दोनों हाथ उनके नहीं हैं इसके बावजूद। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चौथे एशियन पैरा गेम्स में women long jump T forty seven स्पर्धा में किस भारतीय एथलीट ने गोल्ड मेडल जीत लिया है? आंसर होगा निमिषा सुरेश। ठीक है, Nimisha Suresh 5.15 metre long jump करके ये गोल्ड मेडल अपने नाम किया उन्होंने। अगला क्वेश्चन, चौथे एशियाई पैरा गेम्स में किस एथलीट ने महिलाओं की 1500 मीटर टी इलेवन रेस में गोल्ड मेडल जीता है? आंसर होगा रक्षिता राजू। क्या नाम है? रक्षिता राजू। ठीक है, ये देख रहे हैं आप, ये नेत्रहीन है और आप आंखों के आगे देख रहे होंगे पट्टी लगी है और साथ में एक गाइड भी दौड़ रहा है जो बताता है कि आप मतलब ट्रैक से कहीं बाहर तो नहीं जा रहे हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चौथे एशियाई पैरा गेम्स में किस एथलीट ने पुरुषों की 1500 मीटर टी इलेवन रेस में गोल्ड मेडल जीता है? आंसर होगा अंकुर धामा। क्या नाम है? अंकुर धामा। ओके, तो वो एक ही संस्करण में दो पदक जीतने वाले वो पहले ऐसे भारतीय बन गए हैं। अभी इन्होंने ये दूसरा गोल्ड मेडल जीता है। इससे पहले उन्होंने 24 अक्टूबर को पुरुषों की T eleven five thousand metre race में भी गोल्ड मेडल जीता था। उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं ये। अगला क्वेश्चन, चौथे एशियन पैरा गेम्स में किस भारतीय खिलाड़ी ने पुरुष discus throw F fifty four, fifty five, fifty six स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? आंसर होगा नीरज यादव। तो ये व्यक्तिगत स्पर्धा में इन्होंने ये गोल्ड मेडल प्राप्त किया है।
उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। अगला क्वेश्चन, चौथे एशियन पैरा गेम्स में पुरुषों की लॉन्ग जंप टी सिक्सटी फोर स्पर्धा में किस भारतीय एथलीट ने गोल्ड मेडल जीता? आंसर होगा धर्मराज सोलाय राज। ठीक है, धर्मराज सोलाय राज, तो उन्होंने ये जीता है। ओके, अच्छा ये जो आपने देखा होगा लगातार ये कैटेगरी कैटेगरी कहीं टी सिक्सटी फोर लिखा हुआ है, कहीं फिफ्टी फोर, टी फिफ्टी फोर लिखा हुआ है, ये ना आ, जो डिसेबिलिटी है उसकी अलग अलग कैटेगरी है। जैसे डिसेबिलिटी कई तरीके की होती है कि कोई देख नहीं पा रहा है, किसी का हाथ नहीं है, किसी का पैर नहीं है, ठीक है, कोई खड़ा नहीं हो सकता है, तो इस तरह की अलग अलग डिसेबिलिटी के लिए ना अलग अलग ये कैटेगरी बनाई हुई है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट Current Affairs, और कल संडे है तो संडे को वीकली Current Affairs देखिएगा ज़रूर। ओके, और डेली का जो Current Affairs है वो मंडे टू सैटरडे आता है आपके एग्जामिनेशन के लिए। Okay, bye.